दोस्तों, आज के इस video में हम लोग सीखेंगे कि a minus b ka whole cube पर जो आधारित प्रश्न होता है, इसको हल कैसे किया जाता है। देखिए, हम लोग सबसे पहले जानेंगे कि a minus b ka whole cube का formula क्या होता है। इसका देखिए formula होता है a cube minus three A square B plus three A B square minus B cube. देखिए यह formula होता है a minus b ka whole cube का। देखिए यहाँ पर जो शुरू वाला संख्या है यह काम करेगा ए का, और यह देखिए बाद वाला जो संख्या है यह काम करेगा बी का। यानी देखिए प्रश्न में जहाँ जहाँ पर भी ए है वहाँ वहाँ पर छः को रखेंगे, और जहाँ जहाँ पर भी बी है वहाँ वहाँ पर चार को रखेंगे। जैसे देखिए यहाँ पर है ए का क्यूब, तो ए का मान छः है, तो यहाँ पर लिखेंगे छः का क्यूब। अब देखिए माइनस में यहाँ पर थ्री ए स्क्वायर बी है, तो तीन को इसी तरह से लिखेंगे। देखिए यह जो ए बी है यह होता है गुना में, गुना में सबसे पहले ए का मान को लिखेंगे। ए का मान देखिए छः है, लेकिन देखिए इसके ऊपर स्क्वायर है तो स्क्वायर को भी लिखेंगे। अब देखिए गुना में बी का मान को लिखेंगे, बी का मान देखिए चार है। अब देखिए प्लस में यहाँ पर तीन है, यहाँ पर भी देखिए जो ए बी है यह होगा आपस में गुना में, तो देखिए गुना में सबसे पहले ए का मान को लिखेंगे, तो ए का मान है छः। अब देखिए गुना में यहाँ पर बी का स्क्वायर है, तो बी का मान है चार, तो यहाँ पर होगा चार का स्क्वायर। यहाँ देखिए अंत में माइनस में है बी का क्यूब, देखिए बी का मान चार है और इसका क्यूब है, तो यहाँ पर हम लोग क्यूब को भी लिखेंगे। अब देखिए जहाँ जहाँ पर भी क्यूब और स्क्वायर है इसको हम लोग सबसे पहले हल करेंगे। तो देखिए छः का क्यूब है, छः का क्यूब का मतलब होता है कि आपको छः को तीन जगह गुना में लिखना है। छः से गुना छः में करने पर यह होगा छत्तीस। अब देखिए छत्तीस में यह छः से गुना को करना है, छः से गुना छः में करने पर यह होगा छत्तीस का छः, तीन होगा हासिल। छः से गुना तीन में करने पर यह होगा अठारह, तीन था हासिल तो यह हो जाएगा इक्कीस, यानी छः का क्यूब दो सौ सोलह होता है।
अब देखिए माइनस में यहाँ पर तीन है, यहाँ देखिए छः का स्क्वायर है तो छः का स्क्वायर होता है छत्तीस और गुना में देखिए चार है। आपको स्क्वायर को अपने से करना है। अब देखिए प्लस में तीन है गुना छः है और देखिए गुना में है चार का स्क्वायर, चार का स्क्वायर जो होता है वह होता है सोलह और देखिए माइनस में है चार का क्यूब। देखिए चार का जो क्यूब होता है वह होता है चौंसठ। यहाँ तक आपको सबसे पहले हल करना है। अब देखिए यहाँ पर दो सौ सोलह को लिखेंगे और यहाँ पर देखिए तीन संख्या है गुना में और यहाँ पर भी देखिए तीन संख्या है गुना में। अब देखिए हम लोग यहाँ पर संख्याओं का गुना को करेंगे। देखिए तीन से गुना चार में करें यह होगा बारह, बारह से हम लोग छत्तीस में गुना को करेंगे यानी छत्तीस गुना बारह। देखिए बारह का पहाड़ा छः बार पढ़े यह होगा बहत्तर का दो, सात होगा हासिल। बारह से गुना तीन में करें यह होगा छत्तीस, सात हासिल था तो यह हो जाएगा तैतालीस। यानी देखिए गुना करने के बाद चार सौ बत्तीस आया है तो यहाँ पर लिखेंगे चार सौ बत्तीस को। अब देखिए यहाँ पर प्लस है, इसका भी गुना को करेंगे तो देखिए यहाँ पर सोलह से गुना छः में करें तो यह होगा छियानवे, छियानवे में अब हम लोग तीन से गुना को करेंगे तो देखिए तीन से गुना छः में करने पर यह होगा अठारह, एक होगा हासिल। तीन से गुना नौ में करने पर यह होगा सत्ताईस, एक था हासिल तो यह हो जाएगा अट्ठाईस। यानी इसका गुना करने पर दो सौ अट्ठासी आ रहा है। यहाँ पर लिखेंगे दो सौ अट्ठासी को और माइनस में देखिए चौंसठ है। अब देखिए यहाँ पर जो भी संख्या प्लस में है इसको हम लोग आपस में जोड़ेंगे। दो सौ सोलह प्लस में है और दो सौ अट्ठासी प्लस में है। आठ और छः को जोड़े यह होगा चौदह का चार, एक होगा हासिल। आठ और एक को जोड़े यह होगा नौ, एक था हासिल तो दस का होगा जीरो, फिर से एक होगा हासिल। दो और दो यह होगा चार, एक था हासिल तो यह हो जाएगा पाँच। यह था प्लस वाला संख्या। अब देखिए जो भी संख्या माइनस वाला है इसको आपस में जोड़ेंगे और इसको लिखेंगे माइनस में। चार और दो को जोड़े यह होगा छः, छः और तीन को जोड़े यह हो जाएगा नौ और यहाँ पर देखिए चार है।
अब देखिए पाँच सौ चार में से हम लोग चार सौ छियानवे को घटाएंगे तो देखिए इसको घटाने पर यहाँ पर बचेगा आठ। देखिए इस तरीका से आप formula से हल कर सकते हैं। देखिए इस प्रश्न को आप अपने से चेक भी कर सकते हैं। जैसे देखिए सबसे पहले छः में से चार को घटाएंगे तो यहाँ पर बचेगा दो और इसका देखिए क्यूब है तो इसका क्यूब को करेंगे तो दो का क्यूब का मतलब होता है कि आप दो को तीन जगह गुना में लिख सकते हैं। दो से गुना दो में करने पर यह होगा चार, चार से गुना दो में करने पर यह होगा आठ। तो देखिए इस तरह से आप इसको आसानी से चेक भी कर सकते हैं।